दोस्तों, आज मैं ऐसा नाश्ता बनाने जा रही हूँ जो यूपी और बिहार में बड़े चाव से खाया जाता है। मैं बनाऊंगी घुगनी, वो भी मटर की, और इसको बनाऊंगी थोड़ा सा ट्विस्ट करके और फ्लेवरफुल। सर्दियों का मौसम है, हरी हरी मटर आपको हर तरफ मिल जाएगी दोस्तों, और इसको आप घर लाइए और इस नाश्ते को बनाइए। इससे हमारा वेट भी कम होगा और दूसरा हम हाई फाइबर होने की वजह से हमारा पेट रहेगा भरा भरा।
मसाला बाय माला में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अगर आपको अपने परिवार को अपने हाथ से बना हुआ सिंपल, टेस्टी बट हेल्दी खाना खिलाना पसंद है तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए किस तरह से ट्विस्ट होगा, जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। इसके लिए मैंने कुछ चीज़ें ले ली हैं, आलू ले लिया, हरी मिर्च ले ली, अदरक ले लिया है और ले लिया है प्याज छोटा कटा हुआ। ले लेंगे मटर, मटर तो ज़रूरी है, और ले लेंगे कुछ इसको चटपटा बनाने के लिए मसाले। ये देखिए कुछ मसाले ले लिए मैंने और भुना हुआ मैंने मूंगफली भी लिया है। गैस ऑन करके रख ली कढ़ाई। आ, इसमें डाल लेंगे सरसों का तेल, इस्तेमाल कर रही हूँ दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप जो भी तेल घी खाते हो वो इस्तेमाल कर सकते हैं, सरसों के तेल में बहुत अच्छा बनता है। ये आधा छोटा चम्मच है साबुत जीरा। जीरा हमारा हल्का सा गोल्डन हो गया। अब डाल लेंगे एक से दो पिंच हींग। हींग हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, फ्लेवर तो बढ़ाता ही है। सबसे पहले डाल लेंगे हरी मिर्च दो से तीन, अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। बीच में से काट लिया है मैंने। अब डाल लेंगे अदरक, इससे स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। आधा इंच अदरक है, छोटा छोटा काटा हुआ है, और डाइजेशन भी हमारा बहुत अच्छा करता है। इसको भून लेंगे, हल्का सा सौते हो गया दोनों चीज़ें। अब डाल लेंगे ऑनियन। एक बड़ा प्याज लिया है, छोटे हो तो दो प्याज आप ले सकते हैं। इसको छोटे टुकड़ों में हमने काट दिया और भून लेंगे। हल्का सा कच्चापन दूर करना है, बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना दोस्तों। ये देखिए हल्का सा, और जो गैस है हमारी इस टाइम लो मीडियम पर चल रही है। चलिए हल्का सा आ, प्याज हमारा पक गया, कच्चापन दूर हो गया। अब डाल देंगे स्लाइसेस में कटा हुआ एक बड़ा आलू लिया है मैंने। ये देखिए ये ऑप्शनल है, आपको घुगनी में अच्छा लगता हो तो डालिए, इससे घुगनी में स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। तो स्लाइसेस में काट के, ना मोटा है ना पतला है, लंबा लंबा काट के मैं इसको भून रही हूँ। इसी तरह से चलाते हुए इसको भून लेना है। लो मीडियम फ्लेम है हमारा। और अब ढक देंगे। अब जो आंच है वो थोड़ा स्लो कर देंगे, जिससे ये हमारा आलू गल जाए हल्का सा। ज़्यादा नहीं गलाना है, नहीं तो ये बिल्कुल इसमें आ, हमारा चोखा बोलते हैं ना, वैसा ही बन जाएगा, गल जाएगा बिल्कुल ही। तो हमें थोड़ा खड़ा खड़ा भी रखना है, क्योंकि स्नैक्स है, नाश्ता है हमारा, जैसे आ, एक भुजिया टाइप रहता है ना, तो इसको खड़ा ही रखेंगे। तो चलिए हल्का सा हमारा आलू गल गया, और भी मटर वटर पकाएंगे उस टाइम में पूरा ही अच्छे से कुक हो जाएगा। ये एक कप मैंने मटर लिया है, ये फ्रेश मटर है दोस्तों, बहुत आसानी से बाज़ार में आपको मिल रही है ये मटर। तो इसको मैंने डाल लिया एक कप, यानी कि लगभग दो सौ ग्राम है। और ये मैंने अब मसाले लिए हैं, हल्दी है एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, और ये चाट मसाला आधा छोटा चम्मच है। चाट मसाला से काफ़ी चटपटा बनेगा ये। टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डालेंगे।
इसमें कुछ चीज़ और ऐड ऑन करेंगे जो हमारे मटर की घुगनी को बनाएगा बिल्कुल आम मटर के घुगनी से बिल्कुल अलग। तो जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ और ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप शेयर कर सकते हैं। ये मैंने आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ किया है, फ्लेवर अच्छा आता है, थोड़ा कलर भी बहुत ही उम्दा हो जाता है। ढक देंगे थोड़ा सा, गैस हल्का सा बढ़ा देंगे, दो मिनट के लिए इसको ढक दिया हमने। ये देखिए हमारी मटर भी गलने लगी है क्योंकि फ्रेश मटर ज़्यादा टाइम नहीं लेती है। ये देखिए आलू और मटर हल्का अच्छे से कुक की तरफ है, पकने की तरफ है। अब ये हमारा जो स्पेशल चीज़ है ये है धनिया पुदीना की चटनी है। आ, इससे फ्लेवर बहुत बढ़ेगा। अगर आपको नहीं पसंद इसमें डालना तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन एक बार इस तरह से डालकर बनाकर देखिए। सारे चीज़ों को हमने धनिया और पुदीना की चटनी में अच्छे से मिक्स कर लिया। सिर्फ धनिया की चटनी होगी तो भी चलेगी, उसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी डली हुई थी। तो ये हमारी हरी चटनी है। और डाल लेंगे एक मुट्ठी हरा धनिया कटा हुआ। अब ये फाइनल पर है। आ, गैस हमारा इस टाइम लो मीडियम पे चल रहा है। कभी गैस हमारी स्लो हो रही है, कभी लो मीडियम। आपको देखना है, जलना जलना नहीं चाहिए और चीज़ें अच्छे से हमारी पक भी जानी चाहिए और टूटनी भी नहीं चाहिए। थोड़ा सा ये ध्यान रखना है दोस्तों। आप बनाइए ये रेसिपी, आपको कितनी पसंद आई आप ज़रूर कमेंट कीजिए दोस्तों। आप कमेंट नहीं करते हैं मुझे कैसे पता चलेगा ये हम रेसिपी कैसी बनी है। तो ये देखिए पीनट लिया है मैंने दो बड़े चम्मच, इसको भून लिया था पहले ही, इसका छिलका उतार लिया। इसको डाल लेंगे थोड़ा सा, बहुत क्रंची फ्लेवर आता है। पहले आधा अभी डाल लेंगे, आधा सर्विंग के टाइम में डाल लेंगे। इसको मिला लेंगे चलाते हुए और बस अब रेडी। गैस ऑफ कर दी। अब कर लेंगे दोस्तों सर्व। ये देखिए मैंने इसको सर्व कर लिया और कितना फ्लेवरफुल है। इसमें मैंने जो बचे हुए मूंगफली दाने थे वो डाल दिए। और थोड़ी भी रेसिपी अच्छी लगे दोस्तों तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, नीचे बेल का निशान रहता है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सभी का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।